So hello everyone, welcome to our channel and I hope आप सभी की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी एग्जामिनेशन के लिए। सो, मैं हिंदी साहित्य का इतिहास का वीडियो कंटिन्यू कर रहा हूँ, जिसमें मैं आज छायावादी युग का स्टार्ट कर रहा हूँ। इसमें मैं सबसे पहले सुमित्रानंदन पंत जी को ले रहा हूँ, जिस जो छायावादी युग के चार प्रमुख कवियों में से एक हैं आपके सिलेबस में। इसके अलावा भी मैं बता दूं तो हिंदी साहित्य का इतिहास का बहुत सारा क्वेश्चन आंसर अपलोडेड हो चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। जैसे भारतेंदु युग, प्रयोगवादी युग, उसके बाद खड़ी बोली का विकास, उसके बाद द्विवेदी युग, उसके बाद अज्ञेय जी पे, रामधारी सिंह दिनकर जी पे बहुत सारे वीडियो अपलोडेड है। स्क्रीन पे आपको कुछ वीडियो दिखाई भी दे रहे हैं, चैनल पे जाके आप उसे देख ले। और इस वीडियो के लास्ट में स्क्रीन पे आपको प्लेलिस्ट का लिंक शो होगा, आप उसको क्लिक करके वो भी वीडियो देख सकते हैं। ये आपके स्कूल लेवल पे और कॉलेज लेवल पे, दोनों ही लेवल पे ये आंसर आपको बहुत ही हेल्प करेगा फुल मार्क्स पाने के लिए। डिस्क्रिप्शन में Telegram group का लिंक दिया हुआ है, Telegram group को लिंक को क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा for H S preparation your discussions वगैरह के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सुमित्रानंदन पंत छायावाद कवि हैं, तो इसमें क्वेश्चन किस तरह से बन सकते हैं। देखो क्वेश्चन इतने बनेंगे, तीन क्वेश्चन ही इससे बन सकते हैं। जैसे पंत जी की काव्यगत विशेषताएं लिखिए, उसके बाद पंत जी की साहित्य में देन लिखिए, उसके बाद पंत जी पर संक्षेप में टिप्पणी कीजिए। बस यही तीन तरह के क्वेश्चन इस पे बन सकते हैं। और इन तीन तरह के क्वेश्चन का एक आंसर मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, जो कि बेस्ट आंसर है। हर आंसर की भांति यह आंसर भी आपको फुल मार्क्स दिला ही देगा एग्जाम में, जैसे कि मेरा सभी हिंदी का आपने आंसर से देखा है और बहुत सारा मार्क्स पाया है। तो चलिए आंसर को स्टार्ट करते हैं। तो आंसर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूं आपको परिचय लिखने के लिए। तो यहाँ पे देखिए आप परिचय में लिखोगे, पहले आप सुमित्रानंदन पंत जी का परिचय दोगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आ, किस तरह से अंडरलाइन किया हुआ है, हेडिंग दिया हुआ है, कोटेशन दिया हुआ है, तो उसी तरह से आपको लिखना है। तो देखिए परिचय में क्या लिखेंगे कि प्रकृति प्रिय कवि। तो ये बात ध्यान रखना कि पूरे हिंदी जगत में सुमित्रानंदन पंत जी को प्रकृति प्रिय कवि कहा जाता है, क्योंकि उनकी मोस्ट ऑफ the poems, जितने भी कविताएं हैं, लगभग सभी कविताएं वो प्रकृति के ऊपर लिखते हैं, तो प्रकृति प्रिय कवि हैं। तो यहाँ पे देखिए क्या है, प्रकृति प्रिय कवि सुन सुमित्रानंदन पंत। यहाँ पे पंत को सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज भी किया जा सकता है, क्योंकि ये पंत से ज़्यादा फेमस है। जी का जन्म 20 मई 1900 ईस्वी में हुआ था। कवि पंत प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं। ये देखो कितना इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको हाईलाइट याद, इसको याद ही करना है।
ये सब जो है की पॉइंट है, तो ये एग्जामिनर के आंखों में पहुंचना चाहिए तभी वो नंबर देता है। तो प्रकृति के सुकुमार कवि ये अंडरलाइन जरूर करना, क्योंकि वो लाइन बाय लाइन पढ़ता है नहीं, बट उसको की पॉइंट अगर नज़र आ जाता है तो वो आपको नंबर इजली दे देता है, फुल मार्क्स दे देता है। उन्होंने अपने काव्य में प्रकृति का बड़ा ही सुंदर एवं विचित्र वर्णन किया है। सिंपल हिंदी लिखा हुआ है, समझाने की ज़रूरत है नहीं। सामान्यतः उनके काव्य में प्रकृति के भयानक रूप का चित्रण नहीं हुआ है। आप समझ ही सकते हो कि जो प्रकृति प्रिय कवि है, मतलब जिनकी मोस्ट ऑफ the कविताएं प्रकृति से है और जो प्रकृति का लवर है, जैसे इंग्लिश में कहा जाता है जॉन कीट्स जो है नेचर लवर है, तो उसी तरह हिंदी में सुमित्रानंदन पंत जी जो है नेचर लवर है, प्रकृति प्रिय। तो यार जो इंसान जिससे प्यार करता है उसके भयानक रूप को क्यों दर्शाएगा? भयानक रूप आप उसका कि, किसका दर्शाते हो? जिससे आप नफरत करते हो, जिस जो आपका दुश्मन है। बट जो आपका दोस्त है, जिससे आप यहाँ पे प्रिय है आपके लिए, उसको तो आप आ, एकदम अच्छा रूप दिखाओगे, सुंदर एवं विचित्र रूप, भयानक रूप नहीं दिखाओगे। तो उन अपने काव्य में वो प्रकृति का भयानक रूप का चित्रण नहीं हुआ है। उसके बाद आप देखो लिखोगे युग, तो युग सबसे ज़्यादा जरूरी होता है, इसीलिए मैंने उसको अलग हेडिंग से लिख दिया है कि पंत जी छायावादी युग के कवि हैं। यहाँ पे आप लिख भी सकते हो कवि माने जाते हैं, लेकिन माने जाते क्या है वो तो है ही। जैसे आप मान लो क्लास ट्वेल्व स्टूडेंट हो, तो मैं बोलूँगा कि यार आप क्लास ट्वेल्व स्टूडेंट माने जाते हो, ऐसा तो नहीं है आप रियली में क्लास ट्वेल्व के हो। हाँ, तो इस तरह से आप ये लिख सकते हो कि बुक में ऐसा लिखा होता है तो लिख सकते हो, बट अप्रोप्रिएट तो यही होगा ना कि हाँ छायावादी युग है, सभी को पता है। उसके बाद चलिए इस देखिए रचनाएं लिखना होगा उसका, तो पंत जी की निम्नलिखित रचनाएं हैं और ये मुख्य रूप से कवि हैं, तो इनकी काव्य रचनाएं क्या क्या है चलिए ये भी देख लेते हैं। तो इनकी काव्य रचनाएं हैं वीणा, पल्लव, लोकायतन, चिदम्बरा आदि। तो चिदम्बरा जरूर इंक्लूड करना, ये भूल जाना, ये भूल जाना, ये भूल जाना, कुछ भी भूल जाना एक, बट चिदम्बरा को मत भूलना, क्योंकि इन्हीं के चिदम्बरा काव्य पे ही उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला हुआ है, तो इसको मत भूलना। इसके ऊपर भी मैंने इसमें लिखाया है, उसको भी आगे पढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखो भाषा शैली, तो पंत जी यहाँ पे पंत जी की नॉर्मल भाषा क्या है, तो पंत जी खड़ी बोली के कवि है, तो खड़ी बोली के हैं तो उसको अंडरलाइन कर दो, क्योंकि यहाँ से यहाँ जो भी लिखे इसमें मेन पॉइंट यही है, भाषा शैली उनकी खड़ी बोली है, उसको अंडरलाइन कर दो। भाषा में तत्सम एवं तद्भव दोनों प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसमें उन्होंने तत्सम एवं तद्भव दोनों प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया और इन्होंने ही नहीं, बहुत सारे कवि भी ऐसा करते हैं, जिस अपने और सारे वीडियो देखे होंगे तो देखे होंगे कि एक दो और भी कवि है जिनमें मैंने ये लाइनें ऐड करवाई थी कि वो भी ये यूज करते हैं तत्सम एवं तद्भव दोनों प्रकार के शब्दों का। ठीक है, यहाँ तक आपने लिख दिया परिचय, युग, रचनाएं, भाषा शैली। उसके बाद चलिए क्या लिखना है, देखिए उसके बाद आपको लिखना है विशेषताएं, कुछ उनकी काव्य की विशेषताएं आपको अब लिखनी होगी। तो देखिए काव्य की विशेषताएं में आप क्या लिखोगे, पहला आप एक नंबर नंबर भी दे सकते हो, तो प्रकृति प्रिय।
तो प्रकृति प्रिय कवि है, उन, उनका जब नाम ही, उनका दूसरा नाम ही है प्रकृति प्रिय पंत जी का, तो उन्हीं के ऊपर उसका तो ये आपको लाइन लिखना ही होगा, मस्ट है। तो यहाँ पे देखो क्या है, पंत जी मूलतः प्रकृति प्रिय कवि है, अंडरलाइन कर दिए प्रकृति प्रिय को। तो प्रकृति के प्रति आकर्षण उनके हृदय में सदा विद्यमान है। जो प्रकृति के प्रति उनके हार्ट में, दिल में, जो हृदय में उनका अट्रैक्शन है, आकर्षण है, वो सदा विद्यमान रहता है। वो प्रकृति की ओर हमेशा खींचे चले जाते हैं और उनके सुंदर चित्रण वो अपने काव्य में प्रकृति का करते रहते हैं। अब प्रकृति के प्रति कवि का इतना ज़्यादा लगाव है कि वे नारी सौंदर्य का भी अवहेलना कर देते हैं। अवहेलना का मतलब नजर नज़रअंदाज कर देते हैं, आ, उसको भी पीछे कर देते हैं। ऐसा माना जाता है कि नारी का सौंदर्य जो है बहुत ही अच्छा, मतलब ज़्यादा एकदम सौंदर्य होती है नारी, बट पंत जी के सामने जो है नारी सौंदर्य भी फीका है, प्रकृति सौंदर्य बहुत ज़्यादा है। हाँ, तो उनको इस सपोर्ट में एक आप कोटेशन लिख सकते हो। जैसा कि आप जानते हो कि मेरे आंसर का बैकबोन ही कोटेशंस है, क्योंकि इसी के ऊपर आपको एग्जाम में नंबर मिलते हैं। अब अभी भले आप एचएस में हो, क्लास ट्वेल्व में हो, तो आप इसकी महत्व को नहीं समझते हो, लेकिन जब आप कॉलेज में जाओगे तो इसके बिना काम ही नहीं चलता है, कोटेशन के बिना काम ही नहीं चलेगा। हिंदी में आप जाओगे या आप आर्ट्स जनरल लो, पास कोर्स लो या हिंदी ऑनर्स लो, वहाँ पर कोटेशंस के सिवा आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, नंबर ही नहीं मिलता है। तो ये बात को भी आपको समझनी चाहिए। तो यहाँ पे देख लो क्या है कि छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी नाता, बोल तेरे बाल जाल में कैसे उलझा दूं लोचन। जस्ट आपको ये लाइन याद कर लेना है और रट लेना है और एग्जाम में आपको लिख देना है। चलिए उसके बाद सेकेंड लाइन पे चलते हैं, मानव श्रेष्ठता। इसके ऊपर क्या लिखेंगे, मानव को भी उन्होंने श्रेष्ठ कहा है, प्रकृति तो अपने आप में है ही एकदम नेचुरल जो है श्रेष्ठ है, मानव भी श्रेष्ठ है। तो यहाँ पे क्या है देखिए, पंत जी ने प्रकृति के प्रांगण में ही क्रीड़ाएं नहीं की, अपितु यहाँ पे जो क्रीड़ाएं लिखा हुआ है उसका मतलब कोई कीड़ा या इंसेक्ट मत समझ लेना। हाँ, क्रीड़ाएं मतलब होता है खेल कूद। आपने स्कूल में सुना होगा कि वार्षिक क्रीड़ांगन प्रतियोगिता स्कूल का, तो वहाँ पे खेल कूद जो होता है ये सब होता है। प्रांगण का मतलब कोई स्थान, जैसे मैं अपने घर में हूँ तो इसको मैं बोलूँगा मैं अपने प्रांगण में हूँ, और आप अपने घर में हो तो आप अपने प्रांगण में। स्कूल का जगह में अगर आप कुछ होता है तो स्कूल के प्रांगण में खेल होगा, स्कूल के प्रांगण में ये होगा। तो ठीक इसी प्रकार प्रकृति का भी अपना एक दुनिया है, तो उसी के प्रकृति के प्रांगण में ही क्रीड़ाएं नहीं की, मतलब वो प्रकृति में ही नहीं उलझे रहे हैं अपने काव्य को लेकर, अपितु उन्होंने मानव के भी बारे में बताया। मानव श्रेष्ठता हेडिंग है तो मानव के बारे में भी बताया। तो चलिए क्या बताया ये हम लोग देख लेते हैं, थोड़ी सी और लाइनें हैं, बस यही है। तो उन्होंने मानव के महत्व को भी समझा है, प्रकृति का महत्व है, मानव का भी महत्व को समझा है। पंत जी मानव की श्रेष्ठता के बारे में कहते हैं। मानव की श्रेष्ठता के बारे में आप यहाँ पे ब्लैक पेन से इसको अंडरलाइन भी कर सकते हैं, मेरे पास अभी नहीं है, ब्लू से मैं कर दे रहा हूँ। तो मानव की श्रेष्ठता के बारे में कहते हैं, देखो ये ब्लू ब्लैक पेन से इस तरह कोटेशन लिखना है कि सुंदर है वियक सुमन सुंदर मानव, यहाँ पे ये जो एक्सक्लेमेशन का साइन है उसको जरूर देना, मानव तुम सबसे सुंदरतम, बस यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा से क्लोज कर देना है। और स्टार्टिंग भी अचानक से नहीं करना है, कुछ अच्छी लाइनें के साथ करना है। स्टार्टिंग और लास्ट जो है बहुत ही तगड़ा होना चाहिए, तभी एग्जामिनर स्टार्टिंग में तगड़ा हुआ तो वो मिडिल में पढ़ेगा, और मिडिल में पढ़ने के बाद लास्ट में तगड़ा अगर आप लिखते हो, बेस्ट अगर लिखते हो तो मार्क्स इंक्रीज हो जाएगा। ये आप बात को समझना। जैसे ऊपर से आते आते एग्जामिनर का मन हुआ पाँच में चार देने का, लेकिन लास्ट में देखा आपने बहुत अच्छा लाइन लिख दिया तो वहाँ पे फाइव में फाइव दे देगा। तो ये कुछ ट्रिक्स है, टिप्स है, इसको मैं बता देता हूँ आपको। और जगह पे नहीं मिलेगी बट मैं ये सब आपको बता देता हूँ बिकॉज मैंने भी टॉप किया था तो मैंने भी ये सब बातों का ध्यान रखा था। तो यहाँ पे देखो चिदम्बरा ब्लैक पेन से अंडरलाइन सब करना। चिदम्बरा नामक काव्य रचना के लिए उन्होंने ज्ञानपीठ सॉरी ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। तो चिदम्बरा नामक काव्य रचना के लिए उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी, यहाँ पे देखो भी है, हाँ आ, लिखना भूल गया था तो भी किया गया, तो उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से किया गया। और ये आपके एमसीक्यू या वन मार्क्स के शॉर्ट क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं कि उन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार किसके लिए मिला था, चिदम्बरा के लिए, या एमसीक्यू में पूछा जा सकता है। और पूछा क्या जाएगा, पूछा जा चुका है कि चिदम्बरा के लेखक कौन है, सॉरी काव्य का रचना कौन किया था, तो आपके ऑप्शंस हो गए, तो आप वहाँ पे आ, इनका सुमित्रानंदन पंत जी को टिक आउट कर देना। तो बस यही रहा आज का ये आंसर सुमित्रानंदन पंत जी पर। छायावाद के और भी कवि है, जयशंकर प्रसाद जी हैं, महादेवी वर्मा जी हैं, उन सभी का भी मैं आपको, निर्मला जी भी हैं, और छायावादी युग की विशेषताएं, सामान्य प्रवृत्तियां वो भी है, तो वो भी मैं आपके साथ आने वाले वीडियोज में लेकर आऊँगा। तब तक के लिए आप चैनल पे बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, आने वाले वीडियोज को जरूर देखें, बेल आइकन को प्रेस कर दे, वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Telegram group को ज्वाइन कर ले जिससे आपको अपडेट मिलते रहेंगे, और साथ में ही आप प्रीवियस वीडियो को भी देख ले ताकि आपका प्रिपरेशन और अच्छा हो जाए और आप सिलेबस को जल्दी जल्दी कवर कर लो, अदरवाइज आपका बैकलॉग बढ़ता ही जाएगा। तो पहले वाले जो है वो पढ़ लो और आने वाले जो वीडियोज हैं उनको भी देखकर प्रिपरेशन फुल कर दो, बिकॉज फुल मार्क्स लाने से कोई नहीं रोकेगा आपको। और यहाँ लास्ट के जो 10 सेकंड में जो ये लिंक शो हो रहा है उस पर आप क्लिक करो, प्लेलिस्ट पे आप डायरेक्टली हिंदी साहित्य के इतिहास का प्लेलिस्ट पे पहुँच जाओगे, और भी बगल में जो भी लिंक है उसको भी क्लिक करके उस वीडियो को देख लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Wishing you all the very best.